नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 31 जुलाई 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial और Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो आज मेन रहेंगे तीन आर्टिकल्स। एक तो रहेगा कि जो भी डेटा सर्वेज होते हैं ना, उनमें हमें क्या इंप्रूवमेंट लाने की ज़रूरत है, क्योंकि ये डिबेट ऑलरेडी चल पड़ा है। ठीक है, तो हम समझेंगे यहाँ पर बहुत गजब के सजेशन दिए गए हैं राइटर्स के द्वारा। दूसरा आर्टिकल, सिटीज़ को कैसे सस्टेनेबल बना सकते हैं। तीसरा आर्टिकल, कैसे हम जो Digital Public Infrastructure है, that means UPI platform, Jan Dhan Aadhaar, mobile, ये सिस्टम, इनको हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंड कर सकें, जिससे कि हमारे देश का एक भी बंदा पीछे ना छूट पाए। That means हम Digital Public Infrastructure से इंक्लूसिविटी की तरफ बढ़ने की बात कर रहे हैं, उससे संबंधित एक आर्टिकल है। तो तीन आर्टिकल्स ही हो गए। और एक आर्टिकल है कि आज के समय में सोशल मीडिया का क्या तो खतरा है, हम बात करें सोल्जर्स के रिक्रूटमेंट से रिलेटेड, और क्या उसका हम फ़ायदा उठा सकते हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से एक आर्टिकल, उसको भी हम समरी लेंगे। तो ऐसे हमारे पास में मेन तो तीन आर्टिकल्स हैं, एक की हम समरी लेंगे, चार आर्टिकल्स को देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है डेटा बियॉन्ड सर्वेयर्स। आर्टिकल को लिखा है सचिन चतुर्वेदी जी और प्रवीण श्रीवास्तव जी के द्वारा। देखो रिसेंटली क्या है, Indian Express की हम जो डिस्कशन कर रहे हैं ना, उसमें एक डिबेट चल रहा है, जिसमें एक आर्टिकल तो आया था कि सैंपल इज रॉन्ग, कि कहीं ना कहीं सैंपल सर्विस प्रॉपरली कंडक्ट नहीं हो रहा है। फिर उसी आर्टिकल को काउंटर किया गया था स्टैटिशियंस आरंट स्टूपिड। तो बोला इस डिबेट में कहीं ना कहीं हमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों पर ध्यान देना ज़रूरी है, और राइटर्स जो हैं वो पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हाईलाइट कर रहे हैं। बोला इन पर अटेंशन देनी ज़रूरी है और साथ में सोल्यूशन भी दे रहे हैं। सबसे बड़ी अच्छी बात क्या है कि सोल्यूशन भी मिल रहा है कि जो स्टैटिस्टिक्स का जो काम है, देखो डेटा कलेक्शन अगर प्रॉपर होता है तो पॉलिसी फॉर्मुलेशन एक्यूरेट होती है। पॉलिसी फॉर्मुलेशन एक्यूरेट और उसका इंप्लीमेंटेशन एकदम प्रॉपर हो जाए तो एक्चुअल में जो प्रॉब्लम है समाज की, एक्चुअल में जो इश्यूज हैं हमारी सोसाइटी में, वो हम टैकल कर पाते हैं। तो सबसे पहला इशू तो बताया जा रहा है कि हमें ये रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है कि हमारे स्टैटिस्टिकल सिस्टम में कमियां हैं। अगर देखो पहली चीज़ तो अगर आपको कुछ अच्छा करना है ना, तो पहले आप अपनी कमियों खुद के साथ अच्छा करना है, खुद की पर्सनालिटी को इम्प्रूव करना है, तो सबसे पहले हमें ये मानना पड़ेगा कि हाँ जी हमारे अंदर कमियां हैं। जब कमियों को हम मानेंगे तब जाके आगे हम सोल्यूशन पे काम कर पाएंगे। अब सवाल ये कि कमियां क्या हैं वो तो पता पड़े।
देखो, हमारे यहाँ पर डेटा कलेक्शन का काम हो रहा है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा, एनएसओ के द्वारा। अब डेटा कलेक्शन के दो तरीके हैं, एक तो एडमिनिस्ट्रेटिव मेथड है, एक सैंपल सर्वे मेथड है। दोनों के अपने कुछ फायदे हैं, कुछ नुकसान हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम डेटा कलेक्शन कर रहे हैं एडमिनिस्ट्रेटिव सोर्सेज से, तो एडमिनिस्ट्रेटिव सोर्सेज बोला इकोनॉमिकल भी होते हैं और टाइम भी बहुत कम लगता है, ठीक है। पर इसमें चैलेंज क्या है? रिप्रेजेंटेटिवनेस। इसका मतलब ये हुआ कि मान लो सरकार के पास में कोई डेटा कलेक्टेड है, समझिए आप, सरकार के पास में डेटा कलेक्टेड है किसी भी स्कीम को इंप्लीमेंट करने से संबंधित, उस इंप्लीमेंट उस स्कीम में जो कुछ भी सरकार के पास फीडबैक आया, उस डेटा को एनालाइज करके अगर आप आ, मतलब उस डेटा में से डेटा निकाल रहे हो, उसमें से आप एक सर्वे करके एक प्रोसेस आप बना पा रहे हो कि हाँ जी ये कमी है हमारे देश में या ये प्रॉब्लम हमारे देश में चल रही है, ये एक ट्रेंड देखने को मिल रहा है। नो डाउट इसमें पैसा कम लगेगा क्योंकि गवर्नमेंट के पास डेटा अवेलेबल है, टाइम भी कम लगेगा क्योंकि डेटा एक जगह इकट्ठा मिल जाता है। पर प्रॉब्लम यह है रिप्रेजेंटेटिवनेस, कि वहां पर कितने लोगों से आपने फीडबैक लिया, क्योंकि आपको जो करेक्शन करना है आपकी पॉलिसीज में, वो आपको ये पता होना चाहिए कि कितने लोगों तक वो पॉलिसी पहुंच रही है, कितने तक नहीं। फॉर एग्जाम्पल, गवर्नमेंट के पास में डेटा अगर कलेक्शन प्रॉपर है तो उसका यूज सही तरीके से होना चाहिए जिससे कि कोई भी पीछे ना छूट जाए। तो एक तो बोला जा रहा है कि एडमिनिस्ट्रेटिव सोर्स में ये कमी है, पर ये इकोनॉमिकल और लेस टाइम कंज्यूमिंग है। दूसरा पॉइंट आ जाता है कि अगर हम सैंपल सर्वेज, दैट मीन्स आप देखोगे कि महंगाई के लिए, महंगाई के मेजरमेंट के लिए हर एक स्टेट में तीन बड़ी सिटीज को आपने आइडेंटिफाई कर रखा है, तीन से चार या पांच सिटीज, ठीक है, या चार से पांच एरियाज के बारे में आप सर्वे कर लेते हो और वहां के हिसाब से प्रोजेक्शन लगा देते हो कि हाँ भाई इतनी महंगाई होगी, समझ रहे हो। जैसे अभी अगर राजस्थान की बात करूं तो अगर मैं गलत नहीं हूं तो यहाँ पे एक तो अलवर है, एक आपका ये रहता है क्या नाम है जयपुर है, और एक और याद नहीं आ रहा मुझे। ये तीन सेंटर्स हैं, हर एक स्टेट के अपने अपने ये सैंपल सर्वे करने के अलग अलग एरियाज हैं। अब इन तीन जगहों के बारे में जब सर्वे कर लिया जाता है ना, तो उसी से फिर आइडिया लगा लिया जाता है कि पूरे राजस्थान में क्या चल रहा है। पर आपको पता है ना कि इसमें भी कहीं ना कहीं आप प्रोजेक्शन ही कर रहे हो, और दूसरा ये कॉस्टलियर भी होता है, पैसा भी लगता है, टाइम भी लगता है, पैसा भी लगता है। तो ऐसे में इन दोनों मेथड्स के बेसिस पे सर्वेज होते हैं, या तो एडमिनिस्ट्रेटिव सोर्सेज के बेसिस पे या फिर सैंपल सर्वे के बेसिस पे। बोला इस इनकी जो कमियां हैं उनको ओवरकम करना जरूरी है। इसका तरीका बोला आप जियो स्पेशियल टेक्नोलॉजीज को यूज करो, क्राउड सोर्स जो डेटा प्लेटफॉर्म्स हैं वहां से आप अपने हिसाब से डेटा कलेक्शन का काम करो और समय के साथ में अपग्रेड करते रहो टेक्नोलॉजी को। इससे क्या होगा कि लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलते चले जाएंगे और साथ में कोई भी बंदा पीछे नहीं छूटेगा। तो पहला काम तो ये कि हमें हमारी कमियों का पता होना चाहिए और कमियों को ठीक करना। दूसरा, नेशनल स्टैटिस्टिकल सिस्टम जो है उसको ज़रूरत है कि वो अपने एम्बिट को एक्सपेंड करे और डाइवर्सिफाई करे। इसका मतलब जिस तरीके से आज के समय में नई टेक्निक्स हैं, जैसे आप देख सकते हो, आपने सुना होगा बिग डेटा। बिग डेटा का मतलब मान लो कि आप किसी भी एक पर्टिकुलर सेगमेंट में आपको डेटा चाहिए, फॉर एग्जाम्पल कि कितने लोग हैं जो 18 साल से ज़्यादा उम्र के हैं जो कि बेरोजगार है, फॉर एग्जाम्पल। तो आप 18 साल से ज़्यादा लोग जो हैं वो कहाँ कहाँ पर अपना एनरोल करके बैठे हैं। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने हो सकता है कोई अनएम्प्लॉयमेंट स्कीम में अपना एनरोलमेंट कर रखा है, हो सकता है, राइट। हो सकता है कि वो इंडिविजुअल जो है जिन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अपना अकाउंट बना रखा है, हो सकता है गवर्नमेंट की कुछ स्कीम का वो बेनिफिट उठा रहे हैं। इन सारी स्कीम्स के बेसिस पर उन 18 साल से ज़्यादा उम्र के जितने भी बंदे हैं ना, उनका डेटा आप कलेक्ट कर लो। डेटा कलेक्ट करके फिर उसको एकदम सॉर्टिंग करो, उसके बेसिस पे आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज है उनका यूज़ करो और पता करो कि एक्चुअल में बेरोजगारी कितनी है 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों की। तो बोले इस तरीके से हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपेंड करो, ठीक है, ऐसा नहीं कि हाँ जी गिनती के 2-3 एरिया में जाकर के सर्वे कर लिया, that's all. No, latest technology apply करो। यूएन के स्टैटिस्टिक्स डिवीजन ने भी इस बात के ऊपर अपनी गाइडलाइन रिलीज कर रखी है कि बिग डेटा वाले कॉन्सेप्ट पे हम रिलाई कर सकते हैं। एनएसओ को ज़रूरत है कि मल्टीलेटरल या फिर रीजनल एजेंसीज जो भी हैं, जैसे मल्टीलेटरल जैसे यूएन की एजेंसी है तो यूएन से हम कुछ सीख सकते हैं। साथ में साउथ एशियन सब कॉन्टिनेंट में जो भी कंट्रीज अलग अलग अपने अप्रोच लगाते हैं कि कैसे हम हमारे यहाँ पर स्टैटिस्टिक्स के ऊपर काम करते हैं, डेटा कलेक्शन करते हैं, तो उसके ऊपर हम कोलैबोरेशन के बेसिस पे आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि डेटा जितना ज़्यादा अवेलेबल होगा उतना ही प्रॉपर एनालिसिस हो पाएगा, उतनी ही प्रॉपर और एक्यूरेट स्कीम्स हम तैयार कर पाएंगे। थर्ड पॉइंट है कि हमारा जो नेशनल सिस्टम है ना उसको हमें इंटीग्रल बनाना होगा। कैसे? देखो स्टेट लेवल का स्टैटिस्टिकल सिस्टम होता है, स्टेट लेवल देखो गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट भी तो पॉलिसी तो बनाती है ही ना, तो उनके पास भी डेटा रहता है। दूसरा डिस्ट्रिक्ट लेवल का जो डेटा है वो भी कलेक्ट करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर दी जाए, और होता भी ऐसा। तो ऐसे में क्यों ना डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और नेशनल तीनों लेवल पे जो स्टैटिस्टिकल ऑफिसेज है ना उनको इंटीग्रेट कर दिया जाए। इसको हम बोलेंगे बॉटम अप अप्रोच। इससे क्या होगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल का डेटा जब होगा तो आपको ग्राउंड रियलिटीज का पता पड़ेगा, और ग्राउंड रियलिटीज का पता पड़ने के बाद में जब आप पॉलिसी बनाओगे ना, उन पॉलिसीज का आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो इसके लिए ढोलकिया कमेटी रिपोर्ट भी आई हुई है 2020 में, उसमें सब नेशनल अकाउंट्स के बारे में बहुत ज़्यादा रोल मतलब बताया कि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर। सब नेशनल का मतलब हो गया स्टेट या डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो भी आपके पास डेटा कलेक्शन सिस्टम है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं।
जो मैंने आपको बताया कि बॉटम अप अप्रोच हो जाएगी इसमें, ठीक है। इसके लिए ministry of statistics and programme implementation ने एक अपना प्रोग्राम भी लॉन्च किया हुआ है, that is that is the Indian statistical strengthening project. इसमें क्या है कि वर्ल्ड बैंक की तरफ से फाइनेंशियल सपोर्ट मिल रहा है। कोशिश क्या है कि स्टेट लेवल का जो डेटा कलेक्शन सिस्टम है उसको और ज़्यादा रोबस्ट और ज़्यादा स्ट्रेंथन किया जाए और स्टेट लेवल के डेटा कलेक्शन के बेसिस पे फिर नेशनल लेवल पे वो डेटा ट्रांसफर हो और फिर नेशनल लेवल पे उसका काम हो। कहने का मतलब एक, एक, एक इंटीग्रेशन लाया जाए, ठीक है। इसके अलावा कुछ और एफर्ट्स भी करने की ज़रूरत है, जैसे कि हम जो कुछ भी कर रहे हैं डेटा कलेक्शन से संबंधित या स्टार्ट्स को कलेक्ट करना, स्टार्ट्स को एनालाइज करना, उससे संबंधित, तो बोलो उसमें नेशनल सब नेशनल स्टैटिस्टिकल सिस्टम को इंटीग्रेट करना है। इसके अलावा इंटर एजेंसी कोऑर्डिनेशन भी इंश्योर किया जा सकता है। इंटर एजेंसी कोऑर्डिनेशन का मतलब नेशनल, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट तीनों लेवल की जो एजेंसीज हैं जो डेटा कलेक्शन और डेटा प्रोसेसिंग का काम कर रही है ना, इनको कोलैबोरेशन में लेकर क्या हो, इससे क्या होगा, एक दूसरे की मेथडोलॉजी का भी पता पड़ेगा, सीखने को भी मिलेगा। अभी ये जो डिबेट चल रहा है ना, क्या डिबेट चल रहा है कि हमारे स्टैटिस्टिकल ऑफिस में डेटा कलेक्शन का मेथड पुराना है, हमें कहीं ना कहीं करेक्ट करना होगा। तो उसमें एक डिबेट क्या है, पुराना या फिर अब आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं बायस्ड है। तो उसमें एक पॉइंट था रूरल अर्बन डिवाइड, कि हमारे यहाँ पर स्टार्ट्स में जो डेटा कलेक्शन होता है, स्टार्ट्स का जो कलेक्शन है उसमें रूरल फेवर ज़्यादा होता है, अर्बन डेटा को ज़्यादा जगह नहीं मिलती। तो राइटर सीधे बोल रहे हैं कि दोनों सेगमेंट्स को एक तरीके से प्रॉपर मैनर में टैकल करने के लिए हमें काम करना होगा, जिसमें डिस्ट्रिक्ट डेटा कलेक्शन सेंटर्स है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। क्योंकि भाई सीधी बात है, आपके जिले के एडमिनिस्ट्रेशन को या आपके जिले में जो डेटा कलेक्शन का काम कर रहे हैं जो इंस्टीट्यूशन, जो एजेंसीज, उनको ज़्यादा अच्छे से पता है बजाय कि एक स्टेट लेवल के को या नेशनल लेवल की जो एजेंसीज है उनको, क्योंकि लोकल चीज़ों के बारे में ज़्यादा पता रहता है ना लोकल्स को, तो उसका बेनिफिट हो सकता है। इसके लिए मध्य प्रदेश ने एक कदम उठाया है। मध्य प्रदेश ने अपनी तरफ से परमानेंट स्टेट स्टैटिस्टिकल कमीशन है वो स्टैब्लिश कर दिया है। टारगेट है कि डेटा फ्लो एकदम प्रॉपर हो, कहां से, डिस्ट्रिक्ट लेवल से स्टेट लेवल के लिए। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट लेवल के लिए उन्होंने डिस्ट्रिक्ट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जैसे हम नेशनल डोमेस्टिक प्रोडक्ट है ना, जीडीपी की इनके हम ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या एनडीपी की इनकी कैलकुलेशन करते हैं या स्टेट की जीएसडीपी की बात करते हैं, तो बोलो उसी लाइन के ऊपर डिस्ट्रिक्ट डोमेस्टिक प्रोडक्ट जैसे डेटा को कलेक्ट करने का और एनालाइज करने का प्लेटफॉर्म मध्य प्रदेश सरकार ने तैयार कर दिया, जिसमें जीएसटी नेटवर्क जो है, जिसके बेसिस पे जीएसटी रन होता है पूरा, है ना, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, उसके लिए उस प्लेटफॉर्म को यूज किया गया है। इससे क्या होगा कि आपके पास में एग्जिस्टिंग जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, उसी को आप एक दूसरा यूज दे पाओगे। तो इस तरीके से बोला काम हो सकता है। चौथा पॉइंट यहां पर क्या आता है कि जरूरत हमें है कि हम हमारे खुद के पुराने नेशनल एक्सपीरियंसेस से भी सीखें। कैसे? पहले हमारे वेदर फोरकास्टिंग होती थी ना, उनकी बहुत मजाक उड़ती थी। क्यों जी? बोल दिया गया, बोल दिया गया बरसात होगी, बिल्कुल नहीं हुई, बोल दिया गया सूखा पड़ेगा, बाढ़ आ गई, इस तरीके की सिचुएशन हुआ करती थी। पर अभी क्या हाल है कि कहीं ना कहीं हमारे जो वेदर फोरकास्टिंग आती है उसमें हमें पता पड़ता है कि जी किस तरीके का रेनफॉल पैटर्न रहने वाला है। आप कल के लिए आज रात को ही प्लान करके सो सकते हो कि कल मुझे बाइक से जाना है कि कार से जाना है, राइट। तो इस तरीके से क्या हुआ, 1988 में national centre for medium range weather forecasting system install किया गया, जो कि आईटी बेस्ड सिस्टम था, मतलब कंप्यूटर का इनका बेस शुरू हुआ था। फिर उसके बाद में हमने सुपर कंप्यूटर का इनका यूज़ किया। समय के साथ साथ में हमने डेटा कलेक्शन को और ज़्यादा एक्सपेंड किया, और ज़्यादा कहते हैं ना डिटेल्ड डेटा जब आने लगा हमारे पास में, और ज़्यादा पता पड़ा कि इंडियन मानसून पे कौन कौन से फैक्टर्स काम करते हैं। तो इससे क्या होने लग गया कि वेदर फोरकास्टिंग और एक्यूरेट होगी। तो बोले ये चीज़ ही हम यहाँ पर स्टैटिस्टिक्स में भी अप्लाई कर सकते हैं। तरीका public private partnership, advance technologies को लाने में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। तो बोले इस पर हमें काम करने की ज़रूरत है। पांचवा फिर सजेशन जो दिया जा रहा है, एग्जैक्टली टेक्नोलॉजी की बात जो आ रही है ना, वो एग्जैक्टली वैसे जैसे आज हम यूपीआई को यूज़ करते हैं, GST, direct tax and direct tax और ये सारे पे करते हैं, बोले ये बहुत आसानी से होता है काम, तो वही चीज़ हम यहाँ पर डेटा कलेक्शन में भी अप्लाई कर सकते हैं। पांचवा, ये सारा काम करने के लिए हमें एक्सपर्ट ऑफिशियल्स की ज़रूरत है। देखो, अगर हमारे पास में फिजिकल, ह्यूमन, फाइनेंशियल और टेक्नोलॉजिकल रिसोर्सेज प्रॉपर होता है ना, तब जाकर के एक सिस्टम एफिशिएंटली काम करता है। तो क्यों ना हमारे ह्यूमन रिसोर्स को भी अपग्रेड किया जाए, समय समय पर उनकी ट्रेनिंग हो, ठीक है, नई टेक्नोलॉजी को नो हाउ उनको समझ में आती रहे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, बेनिफिट फिर बाद में इंप्लीमेंट होता हुआ हमें दिखाई देगा। हमें इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए हम जनरली क्या कहते हैं कि अगर हमें सस्टेन्ड ग्रोथ इंश्योर करनी है तो हमें टेक्नोलॉजीज का अच्छे से यूज़ करना आना चाहिए। हमारे पास में एजुकेशन को एक्सपेंड करना होगा, जॉब पे प्रॉपर ट्रेनिंग देनी होगी जिससे कि क्वालिटी लेबर हम तैयार कर सकें। इससे ऑटोमेटिकली इकोनॉमी एक्सपेंड करेगी कि नहीं, बोले वही चीज़, यही चीज़ हमें यहाँ पर हमारा डेटा जो कलेक्शन का जो सिस्टम है, नेशनल स्टैटिस्टिकल सिस्टम है, उसमें भी अप्लाई करने की ज़रूरत है। टारगेट है पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनना, वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनना, तो उसके लिए हमें टेक्नोलॉजी पर तो रिलाई करना ही होगा। गवर्नमेंट की तरफ से national policy on national policy on official statistics, ये बजट 2020 में अनाउंस हुई थी, और इसको जल्दी से जल्दी फाइनलाइज करने की ज़रूरत है। इसमें जो भी रिसोर्स चाहिए, जो भी इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट चाहिए, वो आप रेडी करो, ठीक है। साथ में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको अचीव करने में जो बॉटम अप अप्रोच की बात की जाती है कि लोकल इश्यूज को जानो और फिर बाद में पॉलिसी फॉर्मुलेट करो और उसके अकॉर्डिंग वो इंप्लीमेंट हो, तो बोले रिजल्ट हमें डेफिनेटली अच्छे मिलेंगे। तो ये समय है कि हमारा जो नेशनल स्टैटिस्टिकल सिस्टम है, जहां पर डेटा कलेक्शन, डेटा प्रोसेसिंग का काम होता है, जिसके बाद में पॉलिसी मेकिंग का काम होता है, तो उसको हमें एक्यूरेट बनाना जरूरी है और ये समय है अपडेट करने का, इसमें कोई डिले करने की हमें ज़रूरत नहीं है। तो ये था स्टैटिस्टिक्स में अपडेट लाने से संबंधित आर्टिकल।
अगला आर्टिकल है smart ideas for big cities. Article को लिखा है फिरोज वरुण गांधी जी ने। इनका यह कहना है कि पिछले कुछ हफ्तों में दिल्ली, अहमदाबाद, मुंबई, हर जगह पे बाढ़, हैदराबाद की 2000 की बाढ़, श्रीनगर की 2014 की बाढ़, चेन्नई की 2021 की बाढ़ और बेंगलुरु की 2022 की बाढ़। हालात हो जाते हैं खराब, बरसात आ जाती है। इससे जो शहरों में रहने वाले लोग हैं उनको इतनी परेशानी होती है। सबसे पहली प्रॉब्लम तो पानी जो है वो निकल ही नहीं पाता, पानी की निकासी नहीं हो पाती, वाटर लॉगिंग प्रॉब्लम रहती है। फिर उसके बाद में ट्रैफिक कंजेशन। तो बोला इन चीज़ों को ध्यान रखते हुए जो हम मिशन लेकर के चल रहे हैं ना, बोला स्मार्ट सिटी बनाना है, लॉन्च तो हो गया, अभी तक कुछ रिजल्ट मिला नहीं है ना, सौ सिटीज टारगेट लेकर के चल रहे थे, काम इतना हो नहीं रहा। तो बोला सिटी तो स्मार्ट छोड़ो, बड़ी हो रही है हमारी सिटी, अर्बनाइजेशन बहुत जल्दी स्पीड से हो रहा है, तो ऐसे में हमें स्मार्ट आइडियाज पर काम करना होगा, सॉल्यूशन स्मार्ट होने चाहिए। तो राइटर इसी पर फोकस कर रहे हैं। आज खुद देखो कि कितने ज़्यादा फैक्टर्स हैं यहाँ पर। मेन तो कुछ फैक्टर्स को यहाँ पर राइटर एक्सप्लिसिटली बता भी रहे हैं। सबसे पहला तो अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन, क्योंकि पॉपुलेशन एक्सपेंड हो रही है, लोग शहरों में आकर के रह रहे हैं रोजगार के चक्कर में, गांवों से लोग पलायन करके शहरों में आ रहे हैं, माइग्रेट कर रहे हैं, और फिर वहां पर उनके सेटलमेंट के लिए बिना सोचे समझे आप ऐसे कॉलोनीज काटते हो जैसे कि आप कैसे खरबूजा काट रहे हो, राइट, बिना सोचे समझे। पॉइंट क्या रहा है यहाँ पर, अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन और पॉपुलेशन राइज एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरी, कंस्ट्रक्शन बिना सोचे समझे कर दिया जाता है, जैसे कि रिवर के आसपास में कोई सिटी डेवलप्ड है तो रिवर का जहां जहां से पानी आ रहा है उन एरियाज में आप क्या कर रहे हो, कंस्ट्रक्शन बना रहे हो। सीधी बात है, अगर रिवर के आसपास में आप कंस्ट्रक्शन करोगे तो फ्लड आएगी। लेक जहां पर पहले हुआ करती थी वहां पर आप कंस्ट्रक्शन करोगे तो डेफिनेटली जब बरसात तेज आएगी तो लेक तो ऊपर राइज करेगी, तो डेफिनेटली वहां के मकान तो डूबेंगे। तो बोले ये प्रॉब्लम है। इसके अलावा वाटर बॉडीज हैं, उनका इंक्रोचमेंट हो रहा है, बताया मैंने अभी किस तरीके से। इसके अलावा देखा जाए तो सिटीज जो हैं वहां पर कॉन्क्रीटाइजेशन ज्यादा हो रहा है। दैट मीन्स आप देखो सिटीज को बोलते हैं हीट आइलैंड्स, सिटीज को बोलते हैं जंगल ऑफ कॉन्क्रीट्स, कि इस तरीके के जंगल जहां पे पेड़ पौधे नहीं, पेड़ पौधे नहीं है, वहां पर पत्थर, कंकड़, सीमेंट से बने हुए मकान बने हुए हैं सारे के सारे। चाहे फिर वो मकान देख लो, रास्ते देख लो, रोड्स देख लो, कुछ भी देख लो, हर जगह पे ही है। इसके अलावा अब आप जब इस तरीके से कंक्रीट से पूरा सिस्टम बना दोगे तो पानी भी नीचे रिस्के नहीं जा पाता, परकोलेशन है वो भी रुक गया। अब परकोलेशन अगर नहीं होगा तो भाई सीधी बात है फिर रोड है ना वो कहीं ना कहीं वाटरवे में कन्वर्ट हो जाएगी। और अभी कल परसों सैटरडे के अंदर जयपुर में ऐसा हुआ है, ठीक है। ये अभी एग्जाम्पल तो बड़ी बड़ी सिटीज का दिया है, पर ऐसा जयपुर में हुआ है सैटरडे को। इवन मुहर्रम की छुट्टी थी उस दिन की, परसों की, सैटरडे की, पर यहाँ पर ऑफ करना पड़ा था। फिर बाद में बाकी ऑफिसेस को भी एक बार तो फिर ग्यारह बारह आप देख लो लगभग सात घंटे लगातार बारिश रही थी। हाँ, तेज बारिश आई थी दो तीन बार, दो तीन फेजेस में, पर वो बारिश इतनी खतरनाक थी कि आप देख लो कि चारों तरफ पानी लबालब, और जहां पे मैं रहता हूँ वो एरिया थोड़ा, वो एरिया थोड़ा सा आउटस्कर्ट में है, आउटस्कर्ट में है तो वहां पर परकोलेशन प्रॉपर हो गया, सुबह जो पानी भरा हुआ था वो सारा खाली और सिटी में पानी एज इट इज, हालत होगी खराब। तो ऐसे में इंडियन सिटीज जो हैं वो कहीं ना कहीं फ्लड प्रोन है, क्योंकि या तो आप यहाँ पर कभी जयपुर में आओ तो जल महल देखना, जल महल का, जल महल का पानी है ना, वैसे रोड लेवल से, रोड जो बनी हुई है उससे कम से कम 20 मीटर डेप्थ पे, 20 मीटर भी नहीं तो कम से कम 20 फीट गहराई पे तो है, वो पानी ऊपर रोड पे चढ़ रहा था, इतना पानी आ गया था उसमें और एकदम पूरी लबालब भर चुकी थी वो एरिया पानी से, राइट। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि वेटलैंड एरिया में आपने कंस्ट्रक्शन कर दिए, क्योंकि आपने फ्लड प्लेन्स के अंदर अपना कंस्ट्रक्शन कर दिया। इंडिया में पिछले 30 सालों में बताया जा रहा है लगभग 40% वेटलैंड्स को हम लूज कर चुके हैं, जिसमें बड़ौदा का एग्जाम्पल दे रहे हैं, बोले 2005 से 2018 में 30% लूज हो गया है। दिल्ली में बताया जा रहा है कि उन्नीस सौ सत्तानवे में लगभग 1000 वाटर बॉडीज थी जो कि घट करके अब केवल 700 हो गई। इसका मतलब 300 वाटर बॉडीज के ऊपर कंस्ट्रक्शन हो चुका है। तो ये कहीं ना कहीं ब्लू इंफ्रास्ट्रक्चर का लॉस है कि नहीं? अब अगर ब्लू इंफ्रास्ट्रक्चर का लॉस करोगे तो जो ब्लू वाटर है वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा कि नहीं? अब सवाल ये है सॉल्यूशन क्या है? तो राइटर यहाँ पर कुछ सॉल्यूशन दे रहे हैं, उनकी बात करते हैं। फर्स्ट, हमें जरूरत है कि प्रॉब्लम क्या है कि उसको हम समझें, राइट राइट। सबसे पहली चीज कि जिन एरिया, जो भी एरियाज फ्लड प्रोन है, फ्लड रिस्क ज्यादा है, जहां पर आप कह सकते हो अर्बन वाटर बॉडीज पहले थी पर आप चाहे वो रिवर हो लेक हो, वहां पर आपने क्या एनक्रोचमेंट कर लिया, कर लिया तो उसको क्लियर कराना चाहिए। वहां से लोगों को रीसेटल करने की जरूरत है ऐसी जगह पर जो एरिया थोड़े हाइट पर हो, ठीक है। इसके लिए शॉर्ट, मीडियम और लॉन्ग टर्म मेजर्स हम ला सकते हैं। इससे बेनिफिट क्या होगा? एक तो वाटर बॉडीज भी रिजुविनेट होंगी, इलीगल जो कंस्ट्रक्शन हो गया या फिर जो ऑफिशियल्स हैं उनकी लापरवाही की वजह से प्लान काट दिए गए। मैं बताता हूं ना, जहां पे हम लोग प्रीवियसली रह के आए वो चरण नदी वाला एरिया है, मतलब आप देखोगे एड्रेस में चरण नदी लिखा जा रहा है और वहां पर सेटलमेंट ऐसा हो रहा है लबालब, राइट। वहां पर अगर ढंग से बरसात आए तो रिवर डेफिनेटली फ्लो करेगी, फ्लड आएगी, तो वो चीज है। इसके अलावा लेक है, रिवर है, इनका मैनेजमेंट सिस्टम, उनका प्लान बनना चाहिए। उनके लिए आप कह सकते हो लोकल सिटीजन्स को पार्टिसिपेशन में ला सकते हो, है ना। एनक्रोचमेंट है, अतिक्रमण है, उसको हटा सकते हो, राइट। इसके लिए geo geographic information system, GIS system use किया जा सकता है। कैसे कि कहां पर लेक थी या लेक है, उस लेक की ऑब्जर्वेशन में जीआईएस सिस्टम बहुत हेल्प करेगा। क्योंकि आज अगर किसी भी एरिया में आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि यार ये वाटर बॉडी है, राइट, अब वहां पर उसको जीआईएस टैग दे दिया ना, जिन, आ, मतलब एक तरीके से जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम में उसको अपडेट कर दिया, तो आप उसमें मॉनिटरिंग कर पाओगे हर 5 साल, 2 साल, 3 साल में जाकर के कि कहीं वहां पर उस लेक का एरिया रिड्यूस तो नहीं हुआ है। अगर हुआ है तो जो भी इलीगल कंस्ट्रक्शन है उसको हटाया जाए, ठीक है। या फिर जो वहां पर लोगों को पागल बना करके फंसाया जाए, उन कल्प्रिट्स को पकड़ा जाए, पनिश किया जाए उनको, राइट। तो लोकल वाटर बॉडीज का प्रोटेक्शन जरूरी है और साथ में सीजनैलिटी को भी समझना जरूरी है कि कौन सी सीजन में कहां पर बाढ़ आती है, कहां पर नहीं आती। अब इसके लिए इन्वेस्टमेंट की जरूरत है। सबसे पहला इन्वेस्टमेंट तो वार्निंग सिस्टम, कि समय रहते हुए इसमें डॉपलर राडार सिस्टम को हम यूज कर सकते हैं। समय रहते हुए लोगों को वार्न कर देना कि आपके एरिया में बाढ़ का सिचुएशन क्रिएट हो सकता है, सो बी अलर्ट। इसके अलावा रियल टाइम अपडेट्स देते रहें लोकल्स को। साथ में ये भी है कि आप सेंट्रल वाटर कमीशन है उसको फ्लड कंट्रोल एफर्ट्स के साथ में इंटीग्रेट करो, मतलब जो एजेंसीज ऑलरेडी काम कर रही हैं उनको इस काम के अंदर और ज़्यादा आप इंटरेस्ट करो, उनको काम करने के लिए आगे बढ़ा बढ़ावा दो। इसके अलावा फ्लडिंग हॉटस्पॉट्स को आइडेंटिफाई करो कि जहां कहां पर ज़्यादा बाढ़ आती है। इसके अलावा इंश्योरेंस कंपनियां हैं उनको भी फ्लड के साथ इंटीग्रेट करो, क्योंकि फ्लड्स के बाद में लॉस बहुत होता है, तो ऐसे में इंश्योरेंस प्रोडक्ट भी लॉन्च करने की ज़रूरत है। साथ में जहां भी फ्लड आ गई वहां पर लोगों को रिलीफ प्रोवाइड की जाए और फ्लड रिलेटेड डिजास्टर्स को कंटेन करने के लिए जो भी एफर्ट अच्छे से अच्छे हो सकते हैं उन पर काम करने की ज़रूरत है। कहने का मतलब प्रॉब्लम को समझो और इन्वेस्टमेंट करो कि कैसे हम उसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं। फिर अगला पॉइंट आता है कि हमें ड्रेनेज और स्टॉर्म वाटर नेटवर्क को फिर से ध्यान से तैयार करने की ज़रूरत है, रिवैम्प करने की ज़रूरत है, एक्सपेंड करने की ज़रूरत है, एरिया कवरेज बढ़ाने की ज़रूरत है। आज हमारे पास में जितनी भी पाँच हज़ार से ज़्यादा पॉपुलेशन वाली सिटीज़ है ना, उनके पास में प्रॉपर सीवर लाइन नहीं है जो प्रॉपरली काम कर सके। दिल्ली के ड्रेनेज नेटवर्क की अगर बात करें ना, तो दिल्ली में अगर 50 एम एम रेनफॉल हो जाए ना 24 घंटे में, उससे अगर एक दो एम एम भी एक्स्ट्रा बारिश होगी तो दिल्ली में फ्लड्स आ जाती हैं, टैकल करने की परिस्थिति नहीं है। तो बोले रिपेयर करने की ज़रूरत है। दूसरा स्टॉर्म वाटर, that means जो रेनफॉल की वजह से जो पानी एक साथ रोड पे इकट्ठा होता है उसकी निकासी के लिए हमें व्यवस्था करनी होगी अलग अलग सिटीज़ में। हर सिटी के पास में एक अपना ड्रेनेज मास्टर प्लान होना चाहिए। और सही मायने में देखा जाए ना तो दिल्ली के पास में मास्टर प्लान नहीं है, जबकि आईआईटी दिल्ली ने अपनी तरफ से मॉडल तैयार करके दे रखा है, नहीं तैयार कर रहे हैं, करना चाहिए इसको। इसके अलावा पाइपलाइन जो है उनको टाइम टू टाइम सर्वे करना चाहिए। क्यों? हो सकता है ना कि वो क्लॉगिंग हो रही हो, अटक रहे हो, है ना, कचरा फंस गया हो, ठीक है। आज की बात बताता हूँ, मैं जब आ रहा था रोड पे तो जिस एरिया से मैं आता हूँ निवारू रोड की तरफ का एरिया है, ठीक है। लोकेलिटी को थोड़ा मैं इसलिए बताना चाहता हूँ कि आप भी अपने लोकल एरिया में ऑब्जर्व कर सकते हो कि मैं जब निकल रहा था, सुबह गया तब तो एकदम सब सही था, आया तब रोड पूरी बैठी हुई थी वहाँ पर। क्यों बैठी हुई थी? क्योंकि वहाँ पर नीचे वाटर क्लॉगिंग और ये पाइप जो नीचे की सीवर लाइन पाइपलाइन होती है ना, उसमें लीकेज थे। लीकेज होने की वजह से वो पानी कट कट करके और नीचे से पूरी सड़क को नीचे से खोखला कर दिया और वो पूरी रोड नीचे बैठ गए, ट्रैफिक जैम। और फिर आप देखोगे क्या किया जा रहा है, फिर हमारे जो एकदम कहते हैं ना कि अर्बन प्लानर्स हैं, अर्बन जो आप कह सकते हैं एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं, वो क्या कर रहे हैं, उन सीवर लाइन के पाइपों से ट्रैक्टर लगा रहे हैं, बड़े बड़े पंप लगा रहे हैं और उस सीवर लाइन के पानी को सीधा रोड पर छोड़ रहे हैं, जिससे कि लोगों को बीमारियां लगें। ये हालात हैं। तो कुल मिलाकर के पॉइंट यहाँ पर क्या आ रहा है कि पाइपलाइंस का टाइम टू टाइम सर्वे होना चाहिए। ये तो मैं देखी आंखों देखी बात बता रहा हूँ आपको, आप भी देखते होंगे ये चीज़ें, और ये चीज़ें आपको बहुत हेल्प करती है जब आप कभी इंटरव्यू में कभी बैठो, ये बता सकते हो कि हाँ भाई मैं ये चीज़ देखता हूँ, मैंने ये देखा है, राइट। ऐसे क्वेश्चन और रियल लाइफ में अगर आप ऑब्जर्व करते जाओगे ना चीज़ों को और इंटीग्रेट करोगे अपनी प्रिपरेशन के साथ में, इंटरेस्ट भी आएगा, कुछ अच्छा कर भी पाओगे फिर अपनी ज़िंदगी में, राइट। चलो, एग्जिस्टिंग पाइपलाइन का सर्वे टाइम टू टाइम हो, वाटर लॉगिंग लोकेशन कहाँ पर है उसका पता किया जाए। और एक बड़ी काम की बात कह दी कि स्टॉर्म वाटर नेटवर्क सेपरेट कर दो ड्रेनेज नेटवर्क से। कहने का मतलब क्या हुआ कि जब बरसात का पानी आए ना तो वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम सड़कों के नीचे तैयार कर दो। यहाँ पर मैं थोड़ी सी बढ़ाई करूंगा जयपुर के एडमिनिस्ट्रेशन की। कैसे, आप भी खुद देखा करो अपनी सिटीज़ में कई ऐसे एरियाज है जहां पर रोड के नीचे बड़े बड़े चैम्बर्स क्रिएट कर दिए गए हैं और उनमें जालियां लगा दी गई है। जालियों से क्या होता है, वहां पर पानी इकट्ठा जो भी होता है रोड पर, वो जालियों के थ्रू नीचे चला गया। अब उसी पानी को आप आराम से ड्रिंकिंग सिस्टम के लिए यूज कर सकते हो, राइट। तो इस तरीके से स्टॉर्म वाटर नेटवर्क एकदम एक तरफ कर दो और सीवर लाइन का एक तरफ कर दो। इससे क्या होगा, वो पानी फिर आप ड्रिंकिंग अदर पर्पसेज में भी यूज कर सकते हो, क्योंकि सीवर लाइन वाले को चलो ट्रीट करना पड़ता है, है ना। ये जो बरसात का पानी आता है इसको अगर आप स्टोर कर लोगे तो इसमें कम ट्रीटमेंट लगेगा और पानी की सहूलियत भी आप कर पाओगे, है ना। तो ये चीज़ की जा सकती है। तीसरा, medium to long term planning करने की जरूरत है। अर्बन प्लानिंग होनी चाहिए सस्टेनेबल मैनर में। इसके लिए एक तो कोऑर्डिनेशन होता क्या है कि बड़ी सिटीज में अलग अलग इंस्टीट्यूशंस होते हैं और उन अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के पास में काम होते हैं सिटी को मैनेज करने के, और पता पड़ता है कि उनके बीच में एक काम के लिए कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है, कोई डेटा कॉन्वर्सेशन नहीं होता, एक्सचेंज नहीं होता है। तो बोले इंस्टीट्यूशन में कॉन्वर्सेशन या फिर आप कह सकते हैं कि एक एक्सचेंज होना चाहिए बातचीत का। बोला दिल्ली में 155 वाटर बॉडीज हैं, ठीक है ना, उनको टैकल करने के लिए जल बोर्ड है, डीडीए है, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है। बोले इनके बीच में कोई एक्सचेंज ही नहीं है डेटा का, बातचीत ही नहीं होती है। तो बोले ये काम होना चाहिए। इसके अलावा एडिशनल अवेयरनेस, भाई सीधी बात है, लोगों के भागीदारी के बिना इन प्रॉब्लम्स का आप सोल्यूशन नहीं निकाल सकते हो। अवेयरनेस कैंपेन तो चलाने की जरूरत है। और इस चीज़ को ध्यान में अगर देखें तो सरकार, केंद्र सरकार के द्वारा जो कई स्कीम चलाई जा रही है, कई प्लान चलाए जा रहे हैं, for example national mission for clean Ganga, इसके अलावा census on census on pan India water bodies, इसके अलावा वाटर बॉडीज़ को कंजर्व करने के लिए प्रोग्राम, रामसर साइट्स है उनकी, उनके एरिया को एक्सपेंड करना जिससे कि उनकी प्रोटेक्शन ज़्यादा हो सके, इनके लिए गवर्नमेंट डेडिकेशन के साथ काम कर रही है। बोलो बहुत वेलकमिंग कदम है। साथ में एक वेल डिफाइंड वाटर पॉलिसी भी गवर्नमेंट की तरफ से तैयार की हुई है, उस पर काम हो रहा है, जिसमें सेंट्रल वेटलैंड रेगुलेटरी अथॉरिटी भी स्टैब्लिश हो रही है। कहने का मतलब ये है कि सरकार के द्वारा बढ़िया काम भी किए जा रहे हैं। वो काम क्या है वो यहाँ पर आप इस वाले पर्टिकुलर सेक्शन में देख सकते हो। फिर बताया जा रहा है कि हमें लोकल एग्जाम्पल्स को आइडेंटिफाई करने की जरूरत है। बढ़िया जो भी काम हो रहे हैं, है ना, अच्छे काम जो हो रहे हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सड़कों के नीचे वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम तैयार कर दो, जो कि जयपुर में मैंने नोटिस किया, हो सकता है आपकी सिटी में भी हो रहा होगा, राइट। तो वो जो है आप इंप्लीमेंट कर सकते हो। लोकल एग्जाम्पल्स को आप अप्लाई करो देश के लेवल पे, जैसे कि मिड टू थाउजेंड्स में मैंगलोर, मैंगलोर का मतलब आप समझ गए, कर्नाटका की कोस्टल सिटी, राइट, जहाँ से मैंगलोर जो पोर्ट है, मेजर पोर्ट भी लोकेटेड है, वहाँ से हमारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है, मेनली वहाँ से हम आयरन एक्सपोर्ट किया करते हैं। खैर मुद्दा हमारा यहाँ पर है अर्बन एरिया के मैनेजमेंट से रिलेटेड। तो वहाँ पर ओपन ड्रेन सिस्टम हुआ करता था वो, पर प्रॉब्लम क्या हो गई, एक तो अच्छा मैंगलोर में क्या प्रॉब्लम थी कि ओपन ड्रेन सिस्टम था, पानी जो भी था पॉल्यूटेड वाटर, जो कोई भी बरसात का पानी, उसको डायरेक्शन दे रखी थी जो भी वाटर बॉडीज थी उनकी तरफ, लेक्स थी उनकी तरफ, बोलो उसमें जाकर वो कचरा इकट्ठा होता था और वहां पर वो पोल्यूशन हो गया, ठीक है जी। फिर उसके बाद में उस पोल्यूशन को टैकल करने के लिए मैंगलोर सिटी कॉर्पोरेशन के द्वारा एक वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट भी लगाया गया, ठीक है। इसके अलावा Mangalore special economic zone limited है, उसने भी अपनी तरफ से काम करने की कोशिश की, पर प्रॉब्लम क्या आई, प्रॉब्लम ये आई कि वो प्लांट तो इंस्टॉल हो गया, काम भी उस प्लांट में हुआ, पर वो जो पानी की जो सप्लाई थी ना, गंदे पानी की सप्लाई जो जा रही थी, वो सप्लाई बीच में चौक हो गई, और चौक हो गई तो पानी वहां पर जा नहीं पाया, जा नहीं पाया तो वहां पर वो प्लांट जो था वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट वाला वो हो गया ठप। तो बोले इस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हो जाता है ना, तब भी प्रॉब्लम आती है। तो बोले एक बार इन्वेस्ट करने से काम नहीं चलेगा, उनकी प्रॉपर मेंटेनेंस होनी चाहिए, प्रॉपर ऑपरेशन होना चाहिए। फिर सिविलियंस का पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है। इसका एग्जाम्पल बताया गया बेंगलुरु में काइकोंड्राहली, ठीक है, काइकोंड्राहली लेक है, उसमें यही प्रॉब्लम थी। क्या थी कि सिटी का पूरा कचरा, गंदगी जाकर के वहां पर इकट्ठा हो रही थी, ठीक है। अब सीधी बात है, अगर कोई लेक है वहां पर अगर सिटी का पूरा कचरा आकर के गिरेगा, सीधी बात है उसमें कुछ मिनरल्स भी होंगे, कुछ फर्टिलाइजर वाला पोर्शन भी होगा, जो कि वहां पर वेजिटेशन को एक तो ग्रोथ करवाएगा। अब वेजिटेशन ग्रोथ करेगी तो वहां पर उस लेक में बहुत ज़्यादा वेजिटेशन हो गई, तो उसको हम बोलते हैं यूट्रोफिकेशन, तो वो यूट्रोफिकेशन की प्रॉब्लम हो गई। दूसरा, कचरा आकर के गिरा तो लेक का जो बॉटम है वो भरता गया भरता गया, और लेक का जो पानी वॉल्यूम था, वाटर वॉल्यूम था, उसकी क्वान्टिटी हो गई कम और कचरा नीचे भरने लग गया। तब जाकर के बेंगलुरु की जो वहाँ की म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन BBMP something करके इंस्टीट्यूशन ऑपरेट करता है, उस इंस्टीट्यूशन ने फिर बाद में फंड इकट्ठे किए और फिर उस लेक की एक तो बाउंड्री डीमार्केट की कि हाँ भाई ये लेक की बाउंड्री ये रही, फिर उसकी आसपास में जो कुछ भी एनक्रोचमेंट अतिक्रमण मिला उसको हटवाया गया, फिर उसके बाद में उसका प्रॉपर कैचमेंट एरिया फाइनलाइज कराया कि कहाँ कहाँ से इस लेक में पानी आता उसकी क्लीनिंग टाइम टू टाइम होती रहे। फिर जो कचरा नीचे बैठ गया था उस कचरे को हटवाया गया और जो यूट्रोफिकेशन की वजह से जो वेजिटेशन उस लेक में डेवलप हो गई थी उसकी क्लीनिंग करवाई गई। इससे क्या हुआ कि लेक की गहराई एक मीटर तक बढ़ गई। इससे क्या हुआ, पानी की कैपेसिटी लगभग चौवन परसेंट जो थी वो और इंक्रीज हो पाई। तो ऐसे में क्या होता है कि इस तरीके से लोकल जो हमारे एक्सपीरियंसेस हैं उनको हम अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा रिस्टोरेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वाटर बॉडीज़ का, क्योंकि ये जो फ्लड्स हैं ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है। आप खुद देखो, अगेन मैं लोकल एग्जाम्पल दूंगा, जहाँ पर मैं रहता हूँ वो पहले गांव हुआ करता था, वो कॉलोनी में कन्वर्ट हो रहा है क्योंकि पॉपुलेशन, हम मैं खुद गांव छोड़ के आया हुआ हूँ बंदा हूँ, राइट। अब आप देखोगे कि जिस गांव के पास में मेरा सेटलमेंट है ना, जहाँ पे हमने घर लिया है, आप खुद देखोगे कि वो गांव की हाइट तो है शानदार, गांव में बूंद नहीं रुकती है पानी की, क्योंकि गांव की ऊंचाई पे बना हुआ है। और जहां पर हम लोगों ने मकान लिया है उसके पास वाले एरिया की बात करो, वो डिप्रेशन में है और वहां पर उस गांव का पूरा पानी आकर के इकट्ठा हो जाता है। तो गांव का प्लान आप देखो ऑटोमेटिकली कि कितना सस्टेनेबल है, वो हाइट पे था। और वहीं पर अर्बन प्लानिंग, राइट, हम अर्बन एरिया में, रूरल अर्बन मिक्स में, राइट, तो आप खुद देखोगे कि वहां पर जो प्लानिंग इतनी पुअर है कि कहीं ना कहीं आप देख सकते हो वाटर लॉगिंग की प्रॉब्लम आती है। पर चलो ठीक है कि अभी तो इतना कंस्ट्रक्शन नहीं है जिस साइड में हम रहते हैं, तो इस वजह से वाटर परकोलेशन हो जाता है, खाली हो जाती है साइड जल्दी से, नीचे चला जाता है पानी, वो एक अच्छी बात भी है, पर प्लानिंग एक प्रॉपर होनी चाहिए, ठीक है ना। तो बोला समय समय पर, अच्छा एक बड़ी काम की बात बताई कि जो ये वेटलैंड्स होती हैं या फिर जो वाटर बॉडीज होती हैं, उनके चारों तरफ इंडिजिनस ट्रीज है ना, उनका प्लांटेशन कर देना चाहिए। इससे क्या होगा कि वो प्लांटेशन एक तो कचरा नहीं आने देंगे, मिट्टी का इरोजन नहीं होने देंगे, और साथ में एक तरीके से एक आप कह सकते हो कि उस एरिया को एक बफर जोन की तरह डेवलप कर देंगे। अपनी जो ये बेल्ट, जो मान लो ये लेक है, इसके चारों तरफ आपने ये बेल्ट तैयार कर दी ट्रीज की, तो ये बफर जोन हो गया कि हाँ भाई इसके आगे फिर वाटर बॉडी आ गई, इसके आगे अब आप कंस्ट्रक्शन नहीं कर पाओगे। तो बोले इन सारी चीज़ों पर अगर हम काम करेंगे तब जा करके हम सस्टेनेबल सिटीज़ बना पाएंगे। बोले ये कुछ स्मार्ट सिटीज़ का जो आइडिया, उसकी बजाय हमें बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है, स्मार्ट तो हम बाद में हो जाएंगे। तो आर्टिकल था एक नंबर, आर्टिकल आगे चलते हैं। अगला आर्टिकल है पाथवेज फॉर डिजिटल इंक्लूजन। देखो इस आर्टिकल में बताया जा रहा है कि अभी इंडिया में डिजिटल लैंडस्केप में बहुत सारे चेंजेस आए हैं, जिसमें मेन रोल प्ले किया है digital public infrastructure. Digital public infrastructure में क्या-क्या चीज़ें आती हैं वो अगर देखें तो टू द पॉइंट आप यहाँ पर देख सकते हो। वन सेकेंड, यस, सबसे पहला काम आधार कार्ड का जो हमने प्लेटफॉर्म तैयार किया, इससे फाइनेंशियल इंक्लूजन बहुत हुआ है, ठीक है। लो, जो लोगों का गवर्नमेंट की स्कीम्स तक अप्रोच भी बहुत बड़ी है। जनधन आधार मोबाइल ट्रिनिटी, आप देखो सीधा direct to direct benefit transfer होता है, किसी को पेंशन देनी है, किसी को पैसा ट्रांसफर करना बड़ा आसान हो गया। इसके अलावा unified payment interface, real time seconds के अंदर आप एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर पा रहे हो स्मूथली। ये चीज़ें क्यों पॉसिबल हो पाई? क्योंकि डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बहुत हद तक हमने इंप्रूव किया है। आज आप खुद देखो कि हम इसी चीज़ को एक्सपेंड करना चाहते हैं इंक्लूजन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि अभी भी बहुत बड़ा हमारा सोसाइटी का तबका है जो कि पीछे छूटा हुआ है, उसको हमें आगे लाना है या फिर साथ में लेकर के चलना है। ऐसे में एक एक जो ब्लॉक है उस ब्लॉक को हमें रिकॉग्नाइज करना होगा।
जिस तरीके से हम काम करना चाहते हैं उस काम के लिए हमें कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच लानी होगी, जिसमें ग्लोबल लेवल पे क्या एफर्ट्स होते हैं। इंक्लूजन, इंक्लूजन का मतलब क्या हो गया, कोई पीछे नहीं छूटना चाहिए, सब बराबर साथ में चलो, ठीक है। फिर आपके पास एफर्ट्स हैं, जैसे कि एक एग्जांपल दूं मैं, यहाँ पर दिया भी है पॉइंट वो, वो ये कि अगर किसी के पास में स्मार्टफोन है, किसी के पास में फीचर फोन है, कीपैड वाला पुराने वाला फोन, उसकी बात मैं कर रहा हूँ, किसी के पास में स्मार्टफोन है, किसी के पास फीचर फोन है। स्मार्टफोन वाला सारे ट्रांजैक्शंस कर पा रहा है, सारे डिजिटल फैसिलिटीज का यूज़ कर पा रहा है, पर वो फीचर फोन वाला नहीं कर पा रहा। तो ये कहीं ना कहीं इंक्लूजन के अगेंस्ट हो गया। तो क्यों ना हम ऐसा सिस्टम तैयार करें जिससे कि फीचर फोन वाला भी वही फैसिलिटीज यूज़ कर सके जो कि एक स्मार्टफोन वाला यूज़ कर रहा है। तो ये हो जाएगा इंक्लूजन। तो कहने का मतलब हमें सोसाइटी के हर एक तबके को आगे लाना होगा और इसमें डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को हमें स्ट्रांग बनाना होगा। हर सिटीजन, हर एक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन, हर एक छोटे से बड़े बिजनेस, उन सब की एक्सेसिबिलिटी, चाहे वो हेल्थ केयर से रिलेटेड हो, चाहे क्रेडिट से रिलेटेड हो, चाहे डेटा एनालिसिस से रिलेटेड हो, हर चीज़ में एक्सेस उनको अवेलेबल होना चाहिए। ठीक है जी, मतलब ओपन सोर्स जो भी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो वो तो उनके तक अप्रोच होनी चाहिए उनकी। ठीक है जी, आज हम आयुष्मान भारत स्कीम की बात करते हैं, भारत डिजिटल मिशन की बात करते हैं, एग्रीस्टैक की बात करते हैं, open network for digital commerce की हम बात करते हैं, ठीक है, ओ एन डी सी, अमेजोन और इनका ऑल्टरनेट जिसकी हम बात कर रहे थे, राइट, कि इन प्लेटफॉर्म्स, इस प्लेटफॉर्म के थ्रू सारी कॉमर्स, ई कॉमर्स कंपनियां इक्वल ट्रीटमेंट गेन करेंगी। तो ऐसे में क्या होता है कि आप जब इस जर्नी को आगे बढ़ा रहे हो तो हमें ये देखना चाहिए कि कहाँ पर कमियां अभी भी बाकी हैं। तो उसके लिए बताया जा रहा है कुछ पॉइंट्स, जैसे हमें यूजर सेंट्रिक पॉलिसीज बनाने की ज़रूरत है। कहने का मतलब कि आप कोई भी तरीके से कोई भी पॉलिसी बनाओ तो उसमें रूरल अर्बन डिवीजन नहीं होना चाहिए, रिच या पुअर का गैप नहीं होना चाहिए, सभी को एक्सेस मिले इस तरीके की पॉलिसी प्रोग्राम बनानी चाहिए और इसमें टेक्नोलॉजी अच्छा खासा हेल्प कर सकती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि स्मार्टफोन और फीचर फोन दोनों के लिए आप फैसिलिटी अवेलेबल कराओ और इसके लिए आप खुद देखो प्रोग्राम लॉन्च भी किए जा चुके हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो ये दिया हुआ है इंटरैक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स सिस्टम, मतलब आप अपने फ़ोन से अपनी आवाज़ से एक नंबर बटन दबाओ फिर बोल दो, फिर दो नंबर बटन दबाओ फिर बोल दो, उससे आपके काम हो रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा आरबीआई ने भी यूपीआई 123 पे करके एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है। इसमें क्या हो रहा है कि आप अपने अकाउंट से जिस तरीके से यूपीआई यूज़ करते हो ना स्मार्टफोन में, आप अपनी यूपीआई पिन डाल करके पैसा ट्रांसफर करते हो, वो फीचर फोन वाले जो हैं वो इसमें अपनी आवाज़ से बोल करके अपनी पिन डाल करके काम कर सकते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि काम हो गया बड़ा आसान। आरबीआई ने अब कार्डलेस ट्रांसफर विड्रॉल के लिए भी काम किया, जैसे एटीएम पर जा सकते हो, बिना अपना एटीएम डाले, एटीएम कार्ड डाले आप पैसा निकलवा सकते हो यूपीआई एप्लीकेशन का यूज़ करके। तो बोले ये चीज़ कहीं ना कहीं करनी होगी। कहने का मतलब यूज़र सेंट्रिक पॉलिसी हमें बनानी होगी। दूसरा, पॉलिसी में जो हम इंक्लूजन लाना चाह रहे हैं तो उसमें रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के अंडर रहते हुए काम हो। कहने का मतलब जो इंस्टीट्यूशन ऑलरेडी काम कर रहे हैं ना, उन इंस्टीट्यूशन के अंतर्गत रहते हुए हमें इंक्लूसिविटी को प्रमोट करना होगा। ये काम नाइजीरिया, यूके, ब्राजील में ऑलरेडी हो रहा है बैंकिंग सिस्टम में। एस्टोनिया में भी इसी तरीके की इंफॉर्मेशन पॉलिसी पे ध्यान दिया जा रहा है कि कोई भी रीजन, कोई भी एरिया या कोई भी कम्युनिटी, कोई भी समाज का तबका पीछे ना रह जाए। That means accessibility of information वो आपको इंश्योर करनी होगी। ठीक है, इसके अलावा आप देख सकते हो कि टेक्नोलॉजीज में इकोसिस्टम ऐसा होना चाहिए जो कि समाज में किसी को भी पीछे ना छोड़े। ये हो गया रेगुलेटरी रिजीम में रहते हुए। तीसरा बताया जा रहा है कि इंक्लूसिविटी की तरफ अगर हमें सच में बढ़ना है ना, तो हमें कहीं ना कहीं उन टारगेट्स को आइडेंटिफाई करना होगा कि एक्चुअल में कमी कहाँ रह रही है। फॉर इंस्टेंस, जो माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेज होते हैं, एमएसएमईज, उनको बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। उन लोगों के पास में क्रेडिट की फैसिलिटी नहीं होती है और वो कोलेट्रल फ्री अगर लोन लेना चाहे तो प्रॉब्लम आती है। तो बोला इनके लिए कंड्यूसिव इकोसिस्टम हम बना सकते हैं। इसके अलावा जो कुछ भी हमारा काम हो रहा है उसमें प्रॉपर एक मॉनिटरिंग सिस्टम भी होना चाहिए कि हाँ, जो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसमें आपने हार्डवेयर सिस्टम भी इंस्टॉल किया और ये इस तरीके के प्रोग्राम भी लॉन्च कर रहे हो, तो उसमें एक ये भी होना चाहिए कि सोसाइटी में जो लोग ज़्यादा रिस्क पर हैं उनकी प्रोटेक्शन भी हो और जो लोग अंडर सर्व्ड हैं, जिनके पास में फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है, उनको भी आप इंक्लूड कर सको। फिर चाहे इंडिविजुअल हो या कोई बिजनेस हो, उनको हमें फैसिलिटेट करना होगा। लास्ट में फिर राइटर बोलना चाह रही है कि हमें पॉपुलेशन स्केल पर भी ध्यान देना होगा। इसका मतलब जिस एरिया में डिजिटल कनेक्टिविटी नहीं है, जिस एरिया के लोगों के पास में डिजिटल लिटरेसी नहीं है, उन लोगों को आप लिटरेट करो। देखो, आप खुद देखो यहाँ पे कि बैंकिंग सिस्टम की लास्ट माइल कनेक्टिविटी के लिए क्या कर रखा है आपने, बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंस को छोड़ रखा है। इससे क्या होता है, आधार में आप अपना अंगूठा स्कैन कराओ, पैसा ट्रांसफर करा सकते हो। तो इस तरीके से जो चीज़ें गांवों तक दूर दूर तक पहुंचने में प्रॉब्लम आनी आ रही है ना, तो बोलो उनके लिए हम लोकल इंस्टीट्यूशंस को एम्पावर कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि लोगों को आप लिटरेट भी कर पाओगे और इंक्लूसिविटी भी बढ़ पाएगी। तो मुझे बोले डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को हमें एक्सपेंड करने के लिए इस तरीके से सीखना होगा जैसे बैंकिंग सिस्टम आज काम कर रहा है। तो इस तरीके से देखो ये वीडियो थोड़ा लेंदी हो रहा है, कभी भी बंद हो सकता है। इस वीडियो में तो हम इतना ही डिस्कस करेंगे, एक पार्ट जो हमारा बच गया हम फर्दर डिस्कशन में कवर कर लेंगे। ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच।